कि एजुकेशन शक्ति लाती है, और शक्ति किसी के आधीन नहीं है, धन जरूर शक्ति के आधीन है, आप कभी भी एक उस साप की तरह आप रेक्ट कर सकते हैं, जिस साप में बिल्कुल भी विश नहीं होता, मतलब कि उसमें जहर नहीं होता, बट वो ऐसे रेक्ट करता है कि आ अरजित करना आसान हो जाता है दोस्तों अपने आपको कभी भी किसी से भी कम नहीं समझना चाहिए मतलब अपने आपको हमेशा ऐसे ही दिखाओ कि हाँ आपके पास हर तरह के गुण है हर तरह की एबिलिटीज है सब चीजे कर सकते हो जो सामने वाला कर सकता है अक्सर लोग बोलते हैं हम लोगों को कमेंट भी करते हैं या पूछते हैं कॉल पर हम से कि सर कॉन्फिडेंस नहीं है और अक्सर हम लोगों को तो ऐसे लोग मिलते भी हैं कोट में मिल जाते हैं कई सारे वकी लोग मिल जाते हैं यार दोस्त मिलते हैं फ्रेंड सरकल मिलते हैं जो बोलते हैं confidence नहीं है अपनी बातों को अच्छे से हम रख नहीं सकते हैं लोगों के सामने दोस्तों आपने देखा होगा कई सारे लोग ऐसे आपको मिलते हैं जो कि अप पॉकिट में उपर पैन जरूर रखते हैं पर वो अनपढ होते हैं ज़ाधा पड़े के नहीं हैं फिफ्थ कलास सिक्स कलास तक पास होते हैं बड़ पैन हमेशा मिलेगा मतलब personality उनकी ऐसी होती है कि pen भी साथ में रखते हैं तो हमें लगता है कितने वो educated होंगे कितना वो समझदार कितना बुद्धिमान वो व्यक्ति होगा पर जब कुछी लिखने पे आये तो वो लिखना हमेशा avoid करते हैं और अगर लिखवा होगा बड़े-बड़े fraudsters जो लोग fraud करते हैं cheating करते हैं कई लोग आपको ऐसे मिलेंगे ये पकड़े जाते हैं बात में जब चीज़े खुलती हैं वो एक अलग चीज है बट confidence देखिए confidence देखिए daring देखिए confidence और daring ये कहीं से आप खरीद नहीं सकते हैं कहीं जाकर चीन नहीं सकते हैं गिससे भी अगर ये चीज़े भी खईदी जा सकती थी या चीनी जा सकती थी तो ये सभी बड़े-बड़े लोग आपने बच्चों के अंदर active fit करवा देतें उनके अंदर भी daring आ जाती confidence आ जाता कि आप कभी भी आपके अंदर कोई चीज हो या ना हो आप बेशक से उतने बलशाली नहीं हो उतने शक्ति आपके अंदर नहीं है जैसा मैं हमेशा आपको बोलता हूँ कि education शक्ति लाती है और शक्ति किसी के आधीन नहीं है धन जरूर शक्ति के आधीन है मतलब कि आपके प कुल भी विश नहीं होता मतलब कि उसमें जहर नहीं होता बट वो ऐसे रियक्ट करता है कि आप वो काटे तो आप मर सकते हैं और आप उससे डर जाते हैं तो आपका जो अस्तित्व है जो आपका अस्तित्व बनाता है डेरिंग जो आपका अस्तित्व बनाता है मतलब लोगों के सामने इस तरह से आपको पेश आना है हमेशा कि आप उनसे कम नहीं, डरने की जरूरत किसी से नहीं, कभी भी confidence को low ना होने दें, confidence आपका low होता है तो अपने आप पर काम करें, मैंने आपको हमेशा अपनी वीडियोस में बताया है, सबसे पहली investment आप खुद पर करें, अपन आपको confident बनाए, daring बनाए, wisdom आपके अंदर होना बहुत जरूरी है, सातमई enthusiasm, जोश, ये चार चीज़े आप खरीद नहीं सकते, चार चीज़े किसी से आप छीन नहीं सकते, आपके अंदर ये चीज़े होंगी तो मेरा मानना है कि आप दुनिया की इस भीड में बिलकुल अल अदर में से कोई भी एक चीज़ की कमी अगर आपके अंदर है, तो मेरा मानना है कि जो achievements आप पा सकते थे अपने age में, जो achievements आप अचीव कर सकते थे अपने life में, उनसे वंचित रह सकते हों, और ये achievements आपके अंदर होनी जरूरी है, अगर आपके अंदर daring नहीं है, आप आपके लिए लड़ नहीं सकते, जो चीज़े आपकी है सामने वाला चीन भी लेगा आप बात नहीं कर सकते, confidence नहीं है, अपने आपको present नहीं कर पाओगे, confidence नहीं है, कहीं भी खड़े नहीं हो पाओगे, हम लोग जो हमारा profession है advocates का, हम सभी के लिए तो confidence बहुत जरूरी होत यह सब यह की लोगे नाम के आगे learned council लगावा होता है, दोस्तों मैं आपको बताओं, यह सब चीज़े आप कमाओगे, यह सब चीज़ जरूरी नहीं कि by birth आपको मिल जाएं, यह चीज़े काम करते करते, सीखते सीखते आगे बढ़ते बढ़ते, challenges को face करते करते, जो लोग challenges face करना नहीं चाते, मेरा मानना है कि वो आगे बढ़ भी नहीं सकते, challenges बहुत जरूरी हैं जीवन में, challenges जब तक नहीं होंगे, तब तक आप आगे नहीं बढ़ोगे, जैसा मैं हमेशा अपने वीडियो बोलता हूँ, challenges, सिर्फ उन challenges ने ही प्रभुराम को भगवान बनाया, वनना वो राजा ही बनते, राजा ही रहते, सिर्फ राजा के रूप में ही कैलाये जाते, पर भगवान कैलाये क्योंकि वो बनवास पर गए, challenges फेस किये, संगर्श किया आपने जिंदगी में, challenges बहुत जरूरी है, जब भी आपके सामने कुछ challenges आएं, उन challenges को face करो, हस्ते हस और आगे बढ़िये, जिंदगी की परिस्तितियां बैड से और worst हो सकती हैं, मैं मानता हूं, पर उनसे आप हारिये नहीं, हारोगे, तो ये जो चीज़ें मैंने आपके examples दी हैं, कि हमेशा आपने आपको ऐसे, उस साप की तर रियक्ट करो, कि बेशक आपके अंदर जहर ना आप उससे जादा confident हो, आप उससे जादा पड़े लिखे हो, आप उससे जादा बुद्धी मान हो, बट फिर भी आप अपने आपको surrender कर देते हो, क्यों? confidence नहीं है, confidence आपके अंदर नहीं है, आपके साथ में daring नहीं है, बात करने के लिए, और ये सब चीज़े आती हैं बु पूरी knowledge होगी, तो तब आप देखना confidence कैसे आपका बाहर निकलता है, किस तरह से आप बात करते हैं, उसके लिए जादा है जादा पड़ो, जरूरी नहीं किताबों से आप पड़ोगे, education मतलब आप बाहर की knowledge लीजिए, क्या कुछ चल रहा है, current affairs में क्या चल रहा है, क्या ह गुलाम नहीं होती,